नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel all India Guruji में। दोस्तों, जनरल साइंस सीरीज जो चल रही है उसका ये तीसरा पार्ट है। इस पार्ट में हम 25 क्वेश्चन लेंगे। ये जो सीरीज है ये railway ग्रुप डी के हिसाब से बनाई जा रही है, लेकिन जनरल साइंस के क्वेश्चन सभी एग्जाम में आते हैं, तो इसलिए आप इस वीडियो को जरूर देखें। तो यदि आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो इस वीडियो को पूरा देखना है, जिससे कि आपको ये ट्वेंटी क्वेश्चन तो बने। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। तो देखते हैं क्वेश्चन। तो क्वेश्चन है, ब्राउन एयर शब्द का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? ए औद्योगिक धुआं, बी अम्लीय धुआं, सी सल्फर धुआं एवं डी प्रकाश रासायनिक धुआं। तो आंसर होगा डी प्रकाश रासायनिक धुआं। अगला क्वेश्चन है, किस पौधे का वैज्ञानिक नाम सोलेनम ट्यूबरोसम है? ए आलू, बी टमाटर, सी कद्दू एवं डी प्याज। तो आंसर होगा ए आलू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित तेलों में से सबसे अधिक प्रोटीन किसमें होता है? ए सूरजमुखी के तेल, बी अरंड तेल, सी कुसुम तेल, डी सोयाबीन तेल। तो आंसर होगा डी सोयाबीन तेल। अगला क्वेश्चन है, कार्बन डाइऑक्साइड में कार्बन की संयोजकता कितनी होती है? A two, B one, C four एवं डी थ्री। तो आंसर होगा सी फोर। अगला क्वेश्चन है, मेलियोडोसिस क्या है? ए त्वचा पर लाल चकत्ते, बी स्मरण शक्ति में क्षति, सी संक्रामक रोग एवं डी जोड़ों में पुराना दर्द। तो आंसर होगा सी संक्रामक रोग। अगला क्वेश्चन है, ओटीसी दवा क्रोसिन एक दवा है। ए दर्दनाशक, बी ज्वारनाशक, सी दर्दनाशक एवं ज्वारनाशक एवं डी रोगाणुरोधक। तो आंसर होगा सी दर्दनाशक एवं रोगनाशक। अगला क्वेश्चन है, एंड्रागोगी क्या है? ए एक जंगली पौधा, बी प्रौढ़ शिक्षा, सी कृषि विज्ञान में फसल बोने की एक पद्धति एवं डी इनमें से कोई नहीं। तो आंसर होगा बी प्रौढ़ शिक्षा। नेक्स्ट क्वेश्चन, जल किस तापमान पर तरल और गैसीय दोनों अवस्थाओं में होता है? A 105 degree centigrade, B 100 degree centigrade, C 273 degree centigrade एवं डी 0 डिग्री सेंटीग्रेड। तो आंसर होगा 0 डिग्री सेंटीग्रेड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ठोस आयोडीन का रंग होता है? ए सफेद, बी रंगहीन, बैंगनी भूरे से थोड़ा काला एवं डी लाल भूरा। तो आंसर होगा बैंगनी भूरे से थोड़ा काला। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन कोशिका विभाजन को प्रोत्साहित करता है? ए साइटोकाइनिन, बी एब्सिसिक अम्ल, C auxin, D gibberellin. A cytokinins. Next question, एक नवजात शिशु के शरीर में कितनी हड्डियां होती हैं? ए 300, बी 206, सी 211 एवं डी 411। तो आंसर होगा ए 300, 300। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पानी में घुलनशील विटामिन है? Vitamin A, vitamin D, vitamin K एवं विटामिन सी। तो आंसर होगा विटामिन सी।
अगला क्वेश्चन है, लहसुन की विशिष्ट गंध का कारण है? ए फ्लोरो यौगिक, बी सल्फर यौगिक, सी क्लोरो यौगिक एवं डी ब्रोमो यौगिक। ये तो आंसर होगा बी सल्फर यौगिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मधुमक्खी के डंक में शामिल होता है? ए एक क्षारीय तरल, बी एक अम्लीय तरल, सी एक नमक विलयन एवं डी इनमें से कोई नहीं। तो आंसर होगा बी एक अम्लीय तरल। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी मिश्र धातु चार घटकों से बनी होती है? A solder, B constantan, C nichrome एवं डी मैग्नीज। आंसर होगा सी नाइक्रोम। अगला क्वेश्चन है, जीवों और पर्यावरण के बीच की अन्योन्य क्रिया के वैज्ञानिक विश्लेषण और अध्ययन को कहा क्या कहा जाता है? ए पारिस्थितिकी, बी सूक्ष्म जीव विज्ञान, सी कीट विज्ञान एवं डी पक्षी विज्ञान। तो आंसर होगा ए पारिस्थितिकी। अगला क्वेश्चन है, तारों का रंग किस पर निर्भर करता है? ए तापमान पर, बी दूरी पर, सी त्रिज्या पर एवं डी वायुमंडलीय दाब पर। तो आंसर होगा ए तापमान पर। अगला क्वेश्चन है, जब दो समान बल किसी पिंड पर एक दूसरे के विरुद्ध दिशा में प्रयुक्त होते हैं तो पिंड पर प्रयुक्त होने वाले कुल बल होगा ए चार गुना, बी तीन गुना, सी शून्य एवं डी दो गुना। जब समान बल लगेगा तो निश्चित रूप से शून्य होगा, तो आंसर होगा बी शून्य। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऑस्टियोपोरोसिस किस रोग से संबंधित है? ए हड्डी, बी दिल, सी गुर्दा एवं डी फेफड़े। तो आंसर होगा ए हड्डी। अगला क्वेश्चन, एक्सोबायोलॉजी किससे संबंधित है? ए बाह्य अंतरिक्ष में जीवन, बी पशुओं का जीवन, सी पौधों का जीवन एवं डी पृथ्वी पर मानव का जीवन। तो आंसर होगा ए बाह्य अंतरिक्ष में जीवन। अगला क्वेश्चन है, माचिस की तिलियों में होता है क्या होता है? A sulphur, B phosphorus, C magnesium एवं डी पोटेशियम। तो आंसर होगा बी फास्फोरस। अगला क्वेश्चन है, वायु प्रदूषण के संदर्भ में पीएम का क्या तात्पर्य है? ए प्रदूषक पदार्थ, बी खार जलाने वाला पदार्थ, सी कणिकीय पदार्थ एवं डी प्रसरण पदार्थ। तो आंसर होगा सी कणिकीय पदार्थ, पार्टिकुलेट मैटर। अगला क्वेश्चन है, मगरमच्छ के बच्चे को क्या कहा जाता है? A codling, B gosling, C fingerling एवं डी हैचलिंग। तो आंसर होगा डी हैचलिंग। तो दोस्तों ये थे हमारे आज के जनरल साइंस से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन जो कि एग्जाम में पूछे जाते हैं। आशा करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया हो। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप लाइक एवं शेयर जरूर करें। यदि आपका कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट करके हमसे जरूर पूछें। थैंक यू, जय हिंद।